जहाँ से टॉप एमएनसी कंपनीज प्रोडक्ट लेती है ना, वहाँ से ही generic aadhaar भी प्रोडक्ट लेता है। generic aadhaar एक में वो ऐसी कंपनी है जो 40% रिटेलर को देती है। सिर्फ फायदा हम लोग दे रहे हैं रिटेलर को जो पूरा दिन काम कर रहा है और एंड कस्टमर को जिनका हक बनता है मेडिसिन सस्ते दामों में लेने का।
दोस्तों आज मैं आपको मिलवाने वाला हूं एक ऐसे वंडर किड से जो फार्मेसी सेक्टर में एक नई क्रांति लेकर आया है, एक ऐसी क्रांति जिसकी की वजह से आपका मेडिकल बिल आधा हो जाएगा या फिर आधे से भी कम हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, मैं आज आपको मिलवाने वाला हूं pharma wonder kid Arjun Deshpande ji से। Arjun Deshpande जी के बारे में मैं आपको अगर बताऊं तो ये generic aadhaar के सीईओ एंड फाउंडर हैं। दोस्तों इन्होंने 16 साल की उम्र में इस कंपनी की स्थापना की और ये एक ऐसे मिशन पर हैं जहां पर ये दवाइयों को अफोर्डेबल बनाना चाहते हैं, बनाना चाहते नहीं हैं, ये बना चुके हैं ऑलरेडी। आज के दिन पूरी इंडिया में इनके generic aadhaar स्टोर्स खुल रहे हैं और इनके काम की सराहना करते हुए देश के सबसे ज्यादा जाने माने उद्योगपति Ratan Tata जी ने भी इस कंपनी में इन्वेस्ट किया है और इनके काम और लगन को देखते हुए इन्हें बहुत सारे अलग-अलग अवार्ड से नवाजा गया, जैसे कि दोस्तों youngest entrepreneur of the year, 30 under 30, 40 under 40 और ऐसे बहुत सारे अवार्ड की फहरिस्त है जो कि मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं। इसके अलावा दोस्तों ये लोगों को प्रेरित करने के लिए बहुत सारे अलग-अलग टॉक शो में भी आते हैं, जैसे कि सबसे जाना माना नाम टेडेक्स है। तो आज हम जानेंगे क्या है इनका मिशन और क्या है इनका विजन। तो दोस्तों मैं डायरेक्टली आपको इनके मुंबई हेड ऑफिस में आज इनसे आपकी मुलाकात करवाने वाला हूं। समय नहीं लगाते हुए सीधा चलते हैं और मिलते हैं generic aadhaar के founder and CEO Arjun Deshpande ji से। सो फ्रेंड्स, अभी हमारे साथ हैं generic aadhaar के CEO and founder Arjun Deshpande ji. Sir आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद, thank you for having me.
Sir सबसे पहला जो क्वेश्चन जो हर किसी के दिमाग में आता है, 16 साल की उम्र में बच्चे खेलने कूदने की सोचते हैं, 16 साल की उम्र में लोग घूमने का प्लान बनाते हैं, लोग अपने फ्यूचर के बारे में सोचते हैं, और आपने लोगों को एम्प्लॉयमेंट देने का सोचा, आपने एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी की शुरुआत की, तो ये कैसे किया?
जब मेरा एज मतलब मैं सिक्सटीन इयर्स का था तब मैंने एक ही मिशन मेरे मन में था कि हमारे इंडिया के लोगों को अफोर्डेबल मेडिसिन्स कैसे मिले, क्योंकि जब आ, मतलब आ, सब लोग ये आज हम लोग सब देखते हैं कि कोरोना का भी टाइम आया, उसके पहले भी लोगों को जो मेडिसिन्स है मैं हमेशा मानता हूँ कि वो लग्जरियस आइटम नहीं है, वो बेसिक नेसेसिटी है आ, हर एक इंसान के लिए। तब आ, मतलब मेरा जब एज फोर्टीन था तब मैं आउट ऑफ इंडिया, मेरी जो मम्मी है इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल के बिजनेस में है, तब मैं आउट ऑफ इंडिया उनके साथ में ड्यूरिंग माय स्कूल वेकेशंस में ट्रैवल करता था। तब मुझे ये बात समझ में आई कि आउट ऑफ कंट्री मतलब यूएस हो, चाइना हो, यूरोप हो, अलग अलग कंट्रीज़ में मेडिसिन का जो प्राइस है वो बहुत अफोर्डेबल है और लोगों को ये बहुत सस्ते दामों में मिल रहा है, और जो कि इंडिया को हम लोग वर्ल्ड का बिगेस्ट जेनरिक मेडिसिन का हब कहते हैं और इंडिया से बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट होते हैं आउट ऑफ इंडिया।
Okay okay
जब मैंने ये चीज़ नोटिस की कि आउट ऑफ इंडिया में हमारे इंडिया के Generic Medicine का कॉस्ट बहुत कम है, बट हमारे ही लोगों को इंडिया में वो सेम मेडिसिन दस गुना ज़्यादा रेट में मिल रहा है, तब एज ए यंग किड वो मुझे बहुत एक शॉकिंग चीज़ लगी।
ओके
मैंने ये सोचा कि ये चीज़ मुझे चेंज करनी होगी और 130 करोड़ लोगों तक ये चीज़ मुझे उपलब्ध करवानी पड़ेगी, तो ये मैं कैसे करूँगा। तब वो चीज़ मुझे बहुत मोटिवेट किया जब मेरे सामने जो सीनियर सिटीजन्स थे, जो कि पेंशन होल्डर्स थे, जिनको महंगी दवाई या महीने का बिल जो पाँच हज़ार छः हज़ार का आता था वो उनको अफोर्ड नहीं हो रहा था। तो उनके लिए मैंने मन में ये सोचा कि ऐसा एक वेंचर शुरू किया जाए जहाँ से 130 करोड़ लोगों को मेडिसिन अवेलेबल हो अफोर्डेबल प्राइस के द्वारा और सेम क्वालिटी की। तो वो चीज़ से मैंने generic aadhaar का मिशन की शुरुआत की।
बहुत खूब सर, बहुत खूब। सर बेसिकली जब हम फार्मा इंडस्ट्री की बात करते हैं तो फार्मा इंडस्ट्री में जैसे कि पूरा जाल बिछाया हुआ है ब्रांडेड कंपनीज ने, तो आपने ब्रांडेड कंपनीज को ना चुनकर Generic Medicine के बारे में सोचा, तो ये Generic Medicine के बारे में क्यों सोचा और साथ ही साथ आपने generic aadhaar ही क्यों चुना?
हर एक फील्ड में, हर एक चीज़ों में हमेशा मतलब एक टाइम होता है, उसके बाद में चेंज आता है और वो चेंज आता है अच्छे के लिए आता है।
बिल्कुल।
हर एक चीज़ लीजिए, जो महंगी चीज़ें चलती है पूरा मतलब different some of the manufacturing company होने दीजिए फार्मा इंडस्ट्री में, तो वो जो चीज़ें आज मार्केट में चल रही थी, तो आपने देखा होगा पिछले दो तीन साल में एक चेंज है, आज सब लोग जनता Generic Medicine की ओर बढ़ रही है, जनता Generic Medicine को मतलब डिमांड कर रही है और हर एक इंसान, मोदी जी का जो सपना है हर एक इंसान को Generic Medicine मिलने चाहिए।
बिल्कुल। हम्म।
तो मैंने जब मैंने ये सब चीज़ नोटिस की कि हमारे इंडिया से मेडिसिन बनती है, आउट ऑफ इंडिया जाती है बहुत सस्ते दामों में और हाई क्वालिटी मेडिसिन रहते हैं, क्योंकि यूएस में जब हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं तो इंडिया को हर एक पैरामीटर का हमको उसका सर्टिफिकेट देना पड़ता है, तो वो कंट्री में अगर सस्ती दवाइयाँ इंडिया प्रोवाइड करवा सकते हैं तो हमारे देश में क्यों नहीं।
ओके। हम्म।
तो ये चीज़ मैंने मन में आई, तब मैंने ये सोचा कि हम लोग हमारे देश के लिए काम करना चाहिए और जो ट्रेडिशनल वे है वैसा नहीं, हम लोग मिडल मैन का जो भी कॉस्ट है आज generic aadhaar में सेव अप टू 80% हम लोग दे रहे हैं, और जो फ्रेंचाइजी हम जो इतने भी हमारे साथ में फ्रेंचाइजी हो रहे हैं उनको 40% प्रॉफिट मार्जिन दे रहे हैं, जो कि फार्मा इंडस्ट्री में कोई भी कंपनी रिटेलर को आज सिर्फ 5% प्रॉफिट मार्जिन मिलता है।
बहुत अच्छा। हम्म। हम्म। ओके।
Generic aadhaar एक में वो ऐसी कंपनी है जो 40% रिटेलर को देती है, बिकॉज वो जो हमारा रिटेलर है ना वो सात, सुबह सात से लेकर रात को दस बजे तक काम करता है। वो आज कोरोना के काल में भी जो छोटा दुकानदार है वो खुला था, ऑनलाइन वाले बंद थे, तब देश वालों को हमारे वो छोटे दुकानदार की ज़रूरत थी।
हम्म, बिल्कुल।
तो ऐसे लोगों को हम लोग सपोर्ट कर रहे हैं और हमारे एंड कस्टमर को सेव अप टू 80% भी दे रहे हैं।
बहुत अच्छा। तो जैसे आपने बताया कि आप एंड कस्टमर्स को 80% तक की सेविंग्स दे रहे हैं और जो आपके फ्रेंचाइजी आउटलेट्स हैं उनको भी 40% का मार्जिन दे रहे हैं। तो सर ये इतना प्रॉफिट मार्जिन आप किस तरीके से मैनेज कर पाते हैं, किस तरीके से आप उन्हें प्रोवाइड कर रहे हैं?
अभी जैसे कि एक प्रोडक्ट है जो मैं मैन्युफैक्चरिंग से लेता हूँ, अभी इंडिया में अगर आपने देखा होगा तो बहुत मतलब डब्ल्यू एच ओ प्लांट्स बहुत ज़्यादा है। अभी क्या होता है, जो एम एन सी कंपनीज़ है वो भी मैन्युफैक्चरिंग उनके 90% मेडिसिन वो खुद के मैन्युफैक्चरिंग में करती नहीं है, वो आउटसोर्स करती है प्रोडक्ट को, वाइट लेबलिंग करती है दूसरे W H O G M P plants में।
हाँ जी। हाँ जी।
तो जहाँ से top M N C companies product लेती है ना, वहाँ से ही generic aadhaar भी प्रोडक्ट लेता है। अगर आपने हमारे जितने भी मैं प्रोडक्ट के फ़ोटोज़ हैं तो वो दिखाऊंगा मैं आपको, तो आप अगर देखेंगे तो क्वालिटी सेम टू सेम है जो एम एन सी कंपनीज़ की है।
बिल्कुल।
बट वो क्या करते हैं, उनका जब मतलब वो मैन्युफैक्चरिंग का परचेस प्राइस है उनका टेन रुपीज़, हमारा भी टेन रुपीज़ है। तो वो एक बार उनका कंपनी का एम एन सी का नाम लग गया, उसके ऊपर स्टैंप लग गया, तो वो सेल होता है मार्केट में फोर हंड्रेड टू फाइव हंड्रेड में।
हम्म।
बट generic aadhaar का प्रोडक्ट टेन रुपीज़ का सेल होता है, परचेस प्राइस अगर हमारा टेन रुपीज़ है वो सेल होता है अराउंड हंड्रेड रुपीज़ में, एग्जाम्पल।
ओके।
तो उसमें क्या होता है ना, उसमें हमारे रिटेलर का भी प्रॉफिट होता है, कंपनी के हिसाब से हम लोग एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट करते हैं, entrepreneur भी जनरेट करते हैं, और जो पाँच सौ रुपये की चीज़ जो एम एन सी देते हैं वही हम लोग सौ रुपये में लोगों को देते हैं। तो इतना ब-, बड़ा बचत भी करवा रहे हैं एंड कस्टमर का, क्योंकि हम लोग ने सब मिडल मैन कॉस्ट कम कर दिए, हम लोग ने जो मार्केटिंग के कॉस्ट है वो कम कर दिए।
हम्म। बिल्कुल।
सिर्फ फ़ायदा हम लोग दे रहे हैं रिटेलर को जो पूरा दिन काम कर रहा है और एंड कस्टमर को जिनका हक बनता है मेडिसिन सस्ते दामों में लेने का।
बहुत बढ़िया सर। तो सर बेसिकली जो आपकी फ्रेंचाइजी लेना चाहता है तो आप लोग किस तरीके से देखते हैं कि किसको फ्रेंचाइजी देनी है, किसको नहीं देनी है, क्या क्राइटेरिया रहता है आपका फ्रेंचाइजी देने का?
आज generic aadhaar के पास में एप्लीकेशन बहुत आते हैं, पर उसमें से जो भी बिजनेस ओनर है, आज ज़रूरी नहीं है कि आप फार्मासिस्ट ही हो generic aadhaar की फ्रेंचाइजी लेने के लिए, आपको एक फार्मासिस्ट हायर करना है तो आप एक बिजनेस ओनर की तरह भी काम कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। ओके।
तो आज generic aadhaar में जितने भी फ्रेंचाइजी हो रहे हैं वो फार्मासिस्ट ले रहे हैं, डॉक्टर्स ले रहे हैं, एक बिजनेस ओनर्स ले रहे हैं, नहीं तो जिनको हाउस मतलब वुमन एंटरप्रेनर्स है, तो बहुत बड़े संख्या में वुमन एंटरप्रेनर्स है generic aadhaar के साथ में उनका खुद का मेडिकल स्टोर चालू कर रहे हैं।
ओके। ओके।
तो एक बेसिक सा क्राइटेरिया है, आपका एक शॉप होना चाहिए, आपका मतलब एफ डी ए का लाइसेंस जो है वो हम लोग, हमारी टीम आपको डेफिनेटली उसके लिए गाइड करेगी, तो आपको लोकली वो लेना है, वो एक टेन फिफ्टीन डेज़ का प्रोसेस है। एक फार्मासिस्ट आपका लोकली अपॉइंट करना है, ये बेसिक से क्राइटेरियाज है generic aadhaar की फ्रेंचाइजी लेने के लिए।
हम्म।
ये अगर आप फुलफिल करते हैं तो generic aadhaar अगर आपके एरिया में 500 मीटर में generic aadhaar की दूसरी फ्रेंचाइजी अगर ब्लॉक नहीं हुई होगी तो आपको वो फ्रेंचाइजी का मौका वहाँ पर मिल सकता है, क्योंकि हर एक हमारे रिटेल को वो एक्सक्लूसिव एरिया मिलना चाहिए, तो वो हम लोग अभी बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और हर एक एरिया में मतलब आज जम्मू से लेके कन्याकुमारी तक और कच्छ से लेके अरुणाचल तक हर एक जगह पे generic aadhaar की फ्रेंचाइजी आज ऑपरेट हो रही है।
बहुत बढ़िया सर। तो बेसिकली generic aadhaar का जो बिजनेस है ये सिर्फ गांव के लिए या शहर के लिए है या कुछ स्पेसिफिक इलाकों के लिए है या पूरी इंडिया के लिए है?
आज अगर आप दवाइयों की बात करें तो वो बच्चे से लेके बुजुर्ग तक लगती है।
हाँ जी।
तो जो दवाइयों का बिजनेस है, हम लोग जो काम कर रहे हैं वो 130 करोड़ लोगों के लिए कर रहे हैं।
हम्म हम्म
तो हर एक शहर में हम लोग आज generic aadhaar का काम कर रहे हैं। और मतलब आप वो कोई अर्बन सिटी से लेके रूरल इंडिया से लेके हर एक जगह पे generic aadhaar.
हम्म
आज मैं मतलब पर्सनली मैं थ्री टायर सिटीज़ में भी जाता हूँ तो भी वहाँ पर सीनियर सिटीजन्स रहते हैं, मुझे सिर्फ ब्लेसिंग्स देने के लिए, आशीर्वाद देने के लिए कि बेटा आप जो काम कर रहे हैं वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो वो मेरे लिए आज की उम्र में, ये उम्र में वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा बड़ी अचीवमेंट है, वो मैं कहता हूँ।
बिल्कुल डेफिनेटली
और अर्बन सिटीज़ में मुंबई हो, दिल्ली हो, बैंगलोर हो, वहाँ पर तो काम कर रहे हैं, बट मेरा पर्सनल एम है उनसे 40 किलोमीटर मुंबई से और दिल्ली से अगर हम लोग बाजू में जाए, वो आ, सच का भारत है, वहाँ पर हम लोग को लोगों की ज़रूरत पूरी करनी है आज।
बिल्कुल। जैसे कि आपने बताया कि जो बड़ी ब्रांडेड मेडिसिन का ले रहे हैं वहाँ प्रॉफिट मार्जिन कम रहता है, तो एग्जिस्टिंग जो मेडिकल स्टोर्स हैं तो क्या वो भी कन्वर्ट हो सकते हैं generic aadhaar में?
उसी के लिए तो generic aadhaar की मैंने पहले शुरुआत की कि आज जो छोटा दुकानदार हम लोग जब देखते हैं ना, तो आज आप देखे होंगे कि धीरे धीरे अगर उनके बाजू में कांच का मॉल खुला तो सीनियर अंकल आंटी मतलब जो रहते हैं जिनका मेडिकल आज तीस साल चालीस साल से है, तो वो बेचारे क्या करेंगे आज, बड़े बड़े मॉल से तो कॉम्पीट नहीं कर सकते, उनके पीछे आज खड़ा रहने वाला कोई नहीं है।
ओके। हाँ जी। हाँ जी। हम्म
तो उनके लिए आज जेनरिक, मैं मतलब पर्सनली मतलब मेरे शुरुआती दिनों में generic aadhaar के मैं पर्सनली मेडिकल स्टोर्स विजिट करता था, क्योंकि मैं एक यंग किड, मतलब मैं बड़ा कुछ फाइनेंशियल बैकिंग वगैरह लेके मैं मार्केट में आया नहीं हूँ।
हम्म हम्म ओके।
मैंने जो भी किया वो मतलब मैंने खुद ब खुद मैंने चालू किया, रिटेलर से बात करके ये सब मैंने आज मतलब generic aadhaar इतना जो किया, तो ये हम लोग ने मतलब मैंने ग्राउंड देखा, रियलिटी देखा कि आज रिटेलर को क्या दिक्कत फेस हो रही है।
हम्म
मैंने एक मैं इंसान को मिला जिनका उम्र एटी ईयर्स के अंकल थे, वो वो उनके बाजू में आज बड़ा सा कांच का मॉल डोंबिवली, मतलब मुंबई के पास में डोंबिवली करके शहर है, वहाँ पर बड़ा सा कांच का मॉल आया।
ओके। हम्म
उनसे उसके वजह से उनका जो इतने सालों की मेहनत थी पूरा वो एसी मॉल लेके जा रहा है, लोगों को लेके जा रहा है, कस्टमर्स को उनके उनके हाथ में कुछ नहीं मिल रहा। तो उन्होंने भी हमारा तब फ्रेंचाइजी लिया और उनका प्रॉफिट मार्जिन अच्छा हुआ, उनके पास में कस्टमर फुटफॉल ज़्यादा हुआ और लोगों को वो डिस्काउंट भी दे पाए अच्छा खासा मेडिसिन के ऊपर। तो ये चीज़ हम लोग अभी आप कन्वर्ट कर रहे हैं और वो हम लोग एस्टेब्लिश करवा रहे हैं।
सर जैसे कि आपने बताया मेडिसिन्स के बारे में, हर तरह की मेडिसिन्स हैं, तो मैं चाहूँगा कि एक बार हम कुछ मेडिसिन्स भी देखें आपके साथ।
फॉर श्योर, चलिए।
सो सर मैंने खुद देखा है आपके कई सारे फोटोग्राफ्स में, मीडिया में, कि जब भी आप कोई बड़ा इवेंट करते हैं, स्पेशली जब आपका ऐप लॉन्च हुआ था, Ratan Tata जी आपके साथ थे।
तो Ratan Tata Sir मतलब generic aadhaar वेंचर में बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं मुझे। तो अभी ये चीज़ के ऊपर जब हमारा मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च हुआ, नहीं तो हमारे ये सब जो प्रोडक्ट्स है वो उनका भी हम लोग ने ग्रैंड लॉन्चिंग किया। तो अभी प्रोडक्ट को लेके नहीं तो एप्लीकेशन को लेके, एप्लीकेशन हम लोग ने इसलिए डेवलप किया कि हमारा जो रिटेलर है उसके द्वारा हम लोग नियरेस्ट पिन कोड से डिलीवरी कर पाए।
तो सर कुछ प्रोडक्ट के बारे में बताना चाहेंगे, कुछ प्रोडक्ट्स आप दिखाना चाहेंगे और बताना चाहेंगे?
अभी अगर हम लोग प्रोडक्ट की बात करके चले तो अभी ये जो आयन है, आयन प्लस विटामिन वाला प्रोडक्ट है, नहीं तो आ, उसके बाद में ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट अभी कोविड के टाइम में भी एमॉक्सिसिलिन, ये जो प्रोडक्ट है बहुत महंगे दामों में बाकी सब कंपनीज़ में बेचा, एमएनसी कंपनीज हम बोल सकते हैं।
हाँ। हाँ जी,
ये प्रोडक्ट हम लोग ने around sixty to seventy percent lesser price as compare to market लाया। ये बहुत महंगा प्रोडक्ट है जो कि हायर एंटीबायोटिक के लिए होता है, तो ये प्रोडक्ट हो गया। उसके बाद में एटोरवास्टेटिन जो है वो लाया, उसके बाद में कैल्शियम के प्रोडक्ट्स लाए, प्रोटीन पाउडर है, अलग अलग मतलब हर एक रेंज में अभी हम लोग ने इंसुलिन जो डायबिटिक पेशेंट के लिए एवरी मतलब रोज़मर्रा के लिए वो लगता है, वो भी हम लोग ने लॉन्च किया।
हाँ,
इंसुलिन, आस्थमा के स्प्रे generic aadhaar के हम लोग ने लॉन्च किए। मतलब कंपनी को सालों लग जाते हैं, बट generic aadhaar ने विद इन अ ईयर टाइम में हम लोग हर एक प्रोडक्ट रेंज हमारी एक्सटेंड करते जा रहे हैं। तो वो सब चीज़ों के ऊपर हम लोग, बट हम लोग इसमें हमारी जो पूरी फार्मासिस्ट की टीम है वो एक चीज़ के ऊपर पूरा ध्यान रखती है कि जो क्वालिटी है वो जो जहाँ जहाँ से एमएनसी बना के लेता है ना, वही कंपनी से generic aadhaar बना के लेता है।
ओके,
तो हर एक प्रोडक्ट जो रहता है वो W H O G M P certified product रहता है। तो आज बोलिए क्वालिटी।
वेरी गुड। तो बेसिकली क्वालिटी जो आपने बताया W H O G M P approved products हैं, तो आप लोग क्वालिटी में किस तरीके से फोकस करते हैं? कई लोगों की सोच भी ये हो सकती है कि Generic Medicine पता नहीं अच्छी होंगी कि नहीं होंगी, तो इसको आप किस तरीके से रिमूव करते हैं?
आज पूरा देश बदल रहा है, सब लोग Generic Medicine की ओर जा रहे हैं, क्योंकि आज लोगों को पता चल रहा है कि हम लोग इतने सालों से हम लोग को मतलब एमएनसी कंपनी द्वारा बेवकूफ़ बनाया जा रहा था, क्योंकि जो दस रुपये की चीज़ है वही हम लोग पाँच सौ में खरीद रहे थे, हज़ार में खरीद रहे थे, क्योंकि जो अंदर का कंटेंट होता है वो तो सेम होता है।
हम्म, हाँ जी,
तो आज बहुत ज़्यादा डॉक्टर generic aadhaar की फ्रेंचाइजी ले रहे हैं। क्यों ले रहे हैं? क्यों उसके पीछे आज कारण है कि जो डॉक्टर फ्रेंचाइजी ले रहे हैं क्योंकि उनको भी पता है कि आज देश बदल रहा है, मोदी जी का जो सपना है कि पूरे इंडिया के 130 करोड़ लोगों को Generic Medicine मिलने चाहिए, तो उसके लिए आज generic aadhaar भी बहुत मतलब generic aadhaar एक अच्छे चीज़ के लिए काम कर रहा है और बहुत अलग अलग इंडस्ट्री से लोग फ्रेंचाइजी ले रहे हैं, लोग मेडिसिन ले रहे हैं।
हम्म,
तो अभी ये जो माइंडसेट है पूरे लोगों का, 130 करोड़ लोगों का चेंज होता जा रहा है।
बहुत गुड सर। तो सर आ, सबसे बड़ी चीज़, हर कंपनी का कुछ ना कुछ मिशन होता है, तो generic aadhaar का मिशन क्या है, क्या विजन आप लेके चले हैं आप यहाँ पर?
एक ही विजन लेके चले कि हर एक इंसान को जो मतलब मेडिसिन में हमेशा मैंने शुरुआत में ही कहा कि मेडिसिन लग्जरियस आइटम नहीं है, वो हर एक इंसान की ज़रूरत है।
हाँ जी,
तो हर एक मतलब ज़रूरती चीज़ों को हम लोग महंगा ना बेच के हम लोग सस्ते दामों में बेचना चाहिए वो चीज़ों को। तो generic aadhaar का एक ही मिशन है कि to provide affordable medicine across the nation. So each and every corner में generic aadhaar का मिशन है कि रीच करके हम लोग के uh, सब प्रोडक्ट की वैरायटी आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पर, तो हर एक प्रोडक्ट की वैरायटी हम लोग generic aadhaar के माध्यम से हम लोग देना चाहते हैं।
हाँ जी सर, बिल्कुल देखते हैं sir.
और वही मतलब जैसे कि अगर यहाँ पर आप देख पाएंगे तो under one roof linseed oil हो, हर एक प्रोडक्ट हम लोग generic aadhaar के माध्यम से फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में हम लोग ऑफर कर रहे हैं। तो वो चीज़ हम लोग एक बहुत बड़ा मतलब एक मिशन के द्वारा और एक विजन के द्वारा हम लोग काम कर रहे हैं।
Thank you sir, thank you for giving your time. Thank you sir.
Thank you very much for having.
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को हर जगह पहुंचा दीजिए, Facebook के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से आप शेयर करना ना भूलें, और आप इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
बहुत मेहनत करके मैं आपके लिए वीडियोस बनाता हूं और आपका एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है और शेयरिंग और लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you.